Hello friends, तो आज हम बनाएंगे दो चीज़ों से बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी व्रत की रेसिपी, जिसे हम बिल्कुल simple तरीके से बहुत ही कम समय में, कम चीज़ों में बनाकर तैयार करेंगे। और ये इतना टेस्टी बनेगा ना कि आप इसे बिना व्रत के भी बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो देर किस बात की, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ गैस पर हम रख लिए हैं एक पैन। आप पैन के जगह पर कढ़ाई भी ले सकते हैं और इसमें हम डाल लिए हैं आधा कप साबूदाना। तो यहाँ पर इस साबूदाने को हमें ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है, बस दो से तीन मिनट के लिए इसे हमें रोस्ट कर लेना है, यानी कि चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए इसे भून लेना है ताकि साबूदाने में जो नमी होगा ना वो चला जाएगा। और यहाँ पर साबूदाने के हमें कलर नहीं चेंज करना है, इसलिए गैस के फ्लेम लो रखना है। लो फ्लेम पर ही इसे दो से तीन मिनट के लिए भुनिएगा, हाई या मीडियम फ्लेम नहीं रखना है। तो इसे हमें रोस्ट करते हुए तीन मिनट हो गया है। तो गैस के फ्लेम बंद करके इसे नीचे उतार कर ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद यहाँ पर इसको हम एक मिक्सर जार में डाल लिए हैं और अब हम जार के ढक्कन बंद करके इसको पीस लेंगे। तो चलिए इसको हम पीस कर ले आते हैं। तो ये देखिए साबूदाने को पीस लिए हैं और आपको मैं ढक्कन हटाकर दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से पीस गया है। तो अभी हम इस साबूदाने के पाउडर को साइड में रखते हैं और यहाँ पर हम ले लिए हैं दो मीडियम साइज़ के कच्चा आलू। आलू के छिलका निकाल कर इसको अच्छे से धुल लिए हैं और अब हम इस आलू को एक ग्रेटर के मदद से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर ना ज़्यादा बारीक वाले ग्रेटर नहीं लीजिएगा, मीडियम वाले या मोटे वाले ग्रेटर के यूज कीजिएगा। मैं यहाँ पर मीडियम वाले ग्रेटर ली हूँ और इस तरह से इसको ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को ग्रेट होने में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, थोड़ी ही देर में आलू ग्रेट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं दोनों आलू को हम ग्रेट कर लिए हैं और आपको मैं उठाकर दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं आलू के लच्छे बहुत ही अच्छे निकले हैं। तो आलू को हम पहले से धुल कर लिए थे, तो अभी इसके लच्छे को हम नहीं धुलेंगे। और इसी में हम डाल दिए हैं साबूदाने वाले पाउडर। जो साबूदाने अभी पीसे थे ना, सभी पाउडर इसमें हम डाल दिए हैं, जितना पीसे थे यानी कि उस सभी को हम डाल दिए हैं। और इसी के साथ इसमें हम डाल दिए हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता और साथ में ही डाल दिए हैं दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक इंच अदरक डाल दिए हैं कद्दूकस करके और साथ में ही एक छोटा चम्मच साबुत जीरा डाल दिए हैं। इसी के साथ इसमें डाल दिए हैं एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। अगर आप व्रत में काली मिर्च पाउडर नहीं खाते हैं तो इसके बिना भी बना सकते हैं।
एक छोटा चम्मच इसमें डाल दिए हैं नींबू के जूस और स्वाद के अनुसार इसमें हम व्रत वाला नमक डाल देंगे, यानी कि सिंदा नमक इसमें स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे ताकि सभी चीज़ एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और इस तरह से मिलाने के बाद इसको हम थोड़ी देर के लिए अब रेस्ट पर छोड़ेंगे ताकि इसमें जो हम साबूदाने डाले थे ना वो अच्छे से फूल जाएगा। तो यहाँ पर इसमें हमें पानी नहीं डालना है, आलू की जो नमी है ना उसी से ये फूल जाएगा। तो इसको हम रेस्ट पर छोड़ देते हैं दस मिनट के लिए। और ये देखिए इसे रेस्ट पर रखे हुए दस मिनट हो चुका है। तो अब इसका हम ढक्कन हटा लिए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर साबूदाने अच्छे से फूल गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से थोड़ा सा मिश्रण हाथों में लेंगे और इसको इस तरह से बाइंड करके देखेंगे। इस तरह से बाइंड हो रहा है, इसका मतलब हमारा जो मिश्रण है वो बिल्कुल परफेक्ट बना है। और अगर बाइंड नहीं हो रहा है तो इसमें आप एक से दो चम्मच पानी और डाल लीजिएगा। और अगर आप चाहे तो इसी तरह से इसको मुट्ठी के शेप दे सकते हैं या लड्डू के शेप दे सकते हैं, या आप चाहे तो इस तरह से टिक्की के शेप दे सकते हैं। तो मैं इसे यहाँ पर टिक्की के शेप में बना रही हूँ। तो ये देखिए इसको इस तरह से हाथों से दबाकर और टिक्की के शेप दे दी हूँ और इसके किनारे को हथेली पर घुमाते हुए चिकना कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा एक टिक्की बन के तैयार हो गया है। तो इसी तरह से हम बाकी सभी टिक्की को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हम सभी टिक्की को बना लिए हैं। तो आप इसको इस तरह से बनाकर एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रीजर में डाल दीजिएगा और जब खाने का मन हो तो इसे आप डीप फ्राई या सेलो फ्राई करके खा सकते हैं। तो चलिए इसको लेकर हम आ गए हैं गैस के तरफ और गैस पर एक कढ़ाई में हम डाल लिए हैं तेल। तो यहाँ पर हम प्योर लकड़ी घानी का वुड प्रेस ऑयल लिए हैं, ग्राउंड नट ऑयल है, यानी कि ये मूंगफली का तेल है। तो मूंगफली व्रत में खाया जाता है, इसलिए मैं इसका तेल यूज़ कर रही हूँ और ये तेल बिल्कुल नेचुरल है। तो तेल को गर्म होते ही इसमें हम डाल लेंगे इस टिक्की को जो अभी हम बनाए थे। तो यहाँ पर ना तेल आप मीडियम गरम रखिएगा और गैस के फ्लेम यहाँ पर हमें अभी मीडियम रखना है। तो इसमें ना एक एक करके सावधानी से जितना टिक्की आ सकता है उतना डाल लीजिएगा और डालते ही इसे हम नहीं पलटेंगे। डालने के थोड़ी देर बाद इसको हम एक एक करके पलट लेंगे। और हाँ, यहाँ पर ध्यान रखिएगा गैस के फ्लेम आप लो नहीं रखिएगा, मीडियम या हाई रखिएगा। लो फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे ना तो ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इसमें बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लिए हैं और इसी तरह से बाकी नाश्ता भी फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।